हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने जा रहे हैं मकर संक्रांति स्पेशल तिल के लड्डू। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैंने यहाँ गैस पे एक कढ़ाई रखा है और यहाँ मैंने ये सफ़ेद तिल ले लिया है, इसे हमें रोस्ट करना है। तो कढ़ाई जब हल्की गर्म हो जाए तो सारे तिल को हम इसमें डाल देंगे और इसे हम चार पाँच मिनट के लिए अच्छे से भुनकर रोस्ट कर लेंगे। अब बिल्कुल हमें मीडियम आंच पे इसे भुनना है, तेज़ आंच पे नहीं भुनना है, वरना ये जल जाएगी तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। इसलिए इसे हम मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे धीरे धीरे, जिससे ये बहुत ही अच्छे से भुन भी जाएगा और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा आएगा। ये लड्डू हमें खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और सर्दियों में इसे खाना भी चाहिए, क्योंकि तिल हमारे शरीर को गर्म रखता है और फ़ायदेमंद भी है। इसी तरह कंटिन्यू चलाते हुए इसे हम भुनेंगे ताकि ये बहुत अच्छे से भुन जाए। ये तिल के लड्डू सभी को बहुत ही पसंद आती है, बच्चे हो बड़ी हो सभी को ये बहुत ही पसंद आती है। तो इसे हम धीरे धीरे करके रोस्ट करेंगे। थोड़ा इसमें टाइम लगता है, लेकिन ये अच्छे से भुन जाता है तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसे कंटिन्यू चलाते हुए हमें भुनना है। ये देखिए तिल अब अच्छे से भुन चुका है, इसका कलर भी हल्का चेंज हो गया है और ये बहुत बढ़िया से भुन चुका है। तब इसे हम निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम गुड़ डालेंगे। तो मैंने यहाँ गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, जिससे ये जल्दी मेल्ट हो जाए। अब इसमें हम दो चम्मच के लगभग पानी डालेंगे और इसे हमें धीमी आंच पे ही पकाना है, तेज़ आंच पे नहीं पकाना है। और इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए इसे मेल्ट करना है हमें। इसी तरीके से चलाते रहेंगे इसे हम। ये देखिए ये हल्का हल्का मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। तभी इसे हमें और पकाएंगे। यहाँ सारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है, लेकिन अभी इसे हमें और थोड़ा पकाना है। इसे हम चलाते रहेंगे ताकि नीचे से जले नहीं। ये देखिए ये गुड़ अच्छे से पूरे तरीके से ये अच्छे से मेल्ट हो चुका है, इसका चाशनी अच्छा सा तैयार हो गया है। तो इसे हम चेक करेंगे। चेक करने के लिए हम एक कटोरी में इसे थोड़ा सा डाल कर देखेंगे।
ये देखिए, ये हमने जो डाला है पानी में, ये चारों तरफ अच्छे से इकट्ठा हो जा रहा है और ये इस तरीके से इसकी गोली बन जा रही है। ऐसे तोड़ने से ये टूट भी रहा है। इसका मतलब है ये गुड़ अच्छे से पक चुका है, इसका चाशनी अब अच्छे से तैयार हो चुका है। तो इसे हम थोड़ा सा और चलाएंगे, हल्का सा और पका लेंगे और अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे हम। ये हमारा बन चुका है, तैयार हो गया है। अब हमने जो तिल को भून कर रखा था सारे तिल हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे इस टाइम पे हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है। तब सारी तरफ से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चारों तरफ से अच्छे से मिक्स कर लेना हमें इसे। ये देखिए, ये गुड़ और तिल सारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसे हम और अच्छे से चारों तरफ से मिला लेंगे ताकि सारे तिल और गुड़ एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये हमारा मिक्सचर अब रेडी है इसके laddu banane के लिए। अब हम थोड़े से हाथों में पानी लगाकर इसके छोटे-छोटे laddu बना लेंगे। आप जिस भी शेप का laddu बनाना चाहें आप बना सकते हैं। हाथों में पानी लगा लेने से ये हाथों में चिपकती नहीं है और बहुत ही बढ़िया से ये laddu बन जाती है। तो इस तरीके से हम laddu बना लेंगे। तो सारे laddu हम इसी तरीके से बना लेंगे। तो ये देखिए, मैंने सारे laddu तैयार कर लिया और बहुत ही बढ़िया सा ये laddu बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी इसे ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।